हेलो दोस्तों, welcome to KRK Law Classes। मैं हूं काशिफ खान और इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं Muslim law के अंदर adoption को। आज हम जानेंगे कि क्या Muslim law जो है adoption को अलाउ करता है, अगर अलाउ नहीं करता है तो एक Muslim जो है किस लॉ के तहत एक बच्चे को अडॉप्ट कर सकता है, adoption के बाद क्या-क्या राइट्स वो एक्वायर करेगा, बच्चे के पास क्या-क्या राइट आएंगे, क्या-क्या प्रिविलेज आएंगे, इन सब बातों को आज हम इस वीडियो में जानेंगे और जानेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या इंपॉर्टेंट है adoption में याद रखने के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम adoption को अगर हम समझें तो adoption को अगर जनरल मीनिंग से देखा जाए तो उसका मतलब होता है to take care voluntary a child of other parents as one's own child, specially in compliance with the formal legal procedure. एक फॉर्मल लीगल प्रोसीजर के तहत किसी दूसरे के बच्चे को अपना बच्चा बनाना ही adoption कहलाता है। जो juvenile justice care and protection of children act 2015 है, इसका सेक्शन 2 सब क्लाउज 2 जो है वो adoption की डेफिनेशन देता है। ये कहता है कि means the process through which the adopted child is permanently separated from his biological parent and become the lawful child of adoptive parents with all the rights, privilege, responsibilities that are attached to biological parent. ये कहता है कि एक adoption जो है एक प्रोसेस है जिसके थ्रू एक अडॉप्टेड चाइल्ड का सारा रिलेशन उसके बायोलॉजिकल पेरेंट से सेपरेट हो जाता है, ख़त्म हो जाता है और एक लॉफुल चाइल्ड बन जाता है वो अडॉप्टिव पेरेंट का। और जितने भी उसके राइट, प्रिविलेज, रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो भी उसके बायोलॉजिकल पेरेंट से अटैच्ड होते हैं वो सारे जो है अडॉप्टिव पेरेंट को ट्रांसफ़र हो जाते हैं। वहीं अगर हम Muslim law की बात करें तो Muslim law में जो adoption का कंसेप्ट है वो कहीं भी नहीं है, क्योंकि अभी हम इसको आगे बात करेंगे क्यों नहीं है और कैसे आया है। लेकिन इसमें जो है kafala, guardianship और एक्नॉलेजमेंट का कंसेप्ट है, जिसके तहत जो है एक टाइम लिमिट के लिए और कुछ सर्टेन राइट्स के साथ जो है एक पर्सन, मतलब Muslim पर्सन जो है किसी बच्चे का गार्जियन बन सकता है या उसको एक्नॉलेज करके उसका, उसके पेरेंट्स बन सकते हैं। अब हम adoption की बात करें तो सबसे पहले हम यहाँ पे समझना होगा कि उसके लिए माइनर जो होगा वो कितने एज तक माना जाएगा। अगर इस्लामिक लॉ की बात करें तो इस्लामिक लॉ जो है उसमें मेल और फीमेल को माइनर जो है 15 साल तक समझा जाता है, जिसको हम पुबर्टी भी कहते हैं। लेकिन ये जो लॉ है वो अप्लाई होता है सिर्फ और सिर्फ मैरिज के लिए, डावर के लिए और डिवोर्स के लिए। अगर बाकी जो सारी चीज़ें हैं जैसे कि विल हो गया, गिफ्ट हो गया, ये guardianship हो गई, adoption हो गया, इन सारी चीज़ों पे जो है इंडियन मेजॉरिटी एक्ट 1875 जो है वो अप्लाई होता है, जो कि कहता है कि 18 साल जो है माइनॉरिटी की एज होगी। अब जैसा कि हमने अभी पिछले स्लाइड में बात की कि guardianship जो है Muslim law में अलाउ है। तो अगर किसी Muslim को किसी बच्चे का गार्जियन बनना है तो वहाँ पे वो गार्जियन एंड वार्ड्स एक्ट के अंदर जाएगा, जो कि जिसका ईयर है 1890, और इसके तहत वो उसका गार्जियन बन सकता है। लेकिन गार्जियन में भी मैंने बताया कि कुछ लिमिटेड राइट मिलते हैं, जैसे कि उसकी टेक एंड केयर कर सकता है, लेकिन 18 साल जैसे ही उस बच्चे का होगा बच्चा सेपरेट हो सकता है अपने गार्जियन से, और किसी भी तरीके का इनहेरिटेंस राइट जो है वो एक्सरसाइज बच्चा नहीं करेगा अपने गार्जियन से। इसके बाद kafala का कंसेप्ट है। kafala कंसेप्ट इस्लामिक लॉ में जो है एक तरह से सिमिलर adoption की तरह यूज़ होता है, लेकिन इसमें भी सेम चीज़ें हैं कि किसी भी तरीके का family tie, transfer of inheritance right और चेंज ऑफ फैमिली नेम जो है बच्चे का नहीं होगा। तो ये भी वही है, सारी चीज़ें जितनी भी है, guardianship हो गया, kafala हो गया, इसमें जो है वो टेक एंड केयर वाली चीज़ें आती हैं। यहाँ पे पूरी तरीके से सारे राइट जो एक नेचुरल पेरेंट, जो एक बायोलॉजिकल पेरेंट एक्सरसाइज करता है बच्चे के ऊपर, वो ट्रांसफ़र नहीं होता है। अब हम बात करते हैं शरीयत एक्ट की। जैसे कि इंडिया में जितने ही Muslim हैं उन पर शरीयत एक्ट लागू होता है। उसमें सेक्शन 2 जो है वो 10 ऐसे सब्जेक्ट की बात करता है जिसमें जो है Muslim शरीयत एक्ट जो है वो अप्लाई होगा अगर पार्टी Muslim है तो। लेकिन यहाँ पे वो ये भी बात कहता है कि अगर कस्टम एंड यूसेज अलाउ कर रहा है किसी भी दूसरे चीज़ों के लिए तो वहाँ पर जो है वो कस्टम एंड यूसेज के तहत उस चीज़ों पे आ, कर सकते हैं वो सारी चीज़ें। तो यहाँ पे एक केस आया था मोहम्मद इस्माइल वर्सेस नूरुद्दीन। इस केस में क्या हुआ कि कोर्ट ने अलाउ किया अडॉप्ट करना, क्योंकि एक मतलब जो पिटिशनर थे उनको, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर का जो कस्टम है वो अलाउ करता है adoption को Muslim को, ठीक है। तो एक Muslim को जो है यहाँ पे adoption अलाउ किया गया क्योंकि वहाँ जहाँ वो रहता था जम्मू एंड कश्मीर में, वहाँ का कस्टम जो है उसको अलाउ करता था। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट केस है जिसने इंट्रोड्यूस किया adoption को अंडर Muslim law को, या कह लें कि Muslims के लिए जो है adoption अलाउ किया, वो है shabnam Hashmi versus Union of India 2014। इस केस में जो है शबनम हाशमी ने एक पिटीशन डाली थी एक बच्चे को, एक लड़की को अडॉप्ट करने के लिए, मतलब पूरी तरीके से उस पर अपना लीगल राइट जो है एक्सरसाइज करने के लिए। तो कोर्ट ने कहा कि any person is entitled to adopt a minor child under the law of juvenile justice care and protection act 2000। अब ये 2014 से पहले ये एक्ट 2000 ही था, इसको 2015 में पूरी तरीके से रिपील कर दिया गया और 2015 वाला एक्ट आ गया। इसमें फिर कहा गया कि irrespective of his or her religion and even if his or her personal law do not permit it, अगर उसका पर्सनल लॉ अलाउ भी नहीं करता है तब भी किस कोई इंसान कोई भी माइनर बच्चे को अडॉप्ट कर सकता है juvenile justice care and protection of children act 2000 के अंदर में। अब जब ये जजमेंट आया तो सबको जो है वो बच्चे को अडॉप्ट करना अलाउ हो गया। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये होगी कि जो इनहेरिटेंस वाला राइट होगा, इनहेरिटेंस वाली बातें होंगी या बाकी जो अदर राइट्स होंगे, वहाँ पे अब पर्सनल लॉ वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होगा। वहाँ पे इंडियन सक्सेशन एक्ट एप्लीकेबल होगा और बाकी जो सारे लॉज हैं, मतलब जो जो जनरल लॉ है, जो एक सेकुलर लोगों पे अप्लाई होते हैं, वो वहाँ पे अप्लाई होगा। पर्सनल लॉ यहाँ पे सारी चीज़ों में अप्लाई नहीं होगा adoption के बाद। ये बात भी ध्यान रखने की है।
अब हम बात कर लेते हैं जो juvenile justice care and protection of children act 2015 है। ये एक्ट जैसे कि मैंने ये बताया 2002 के जो 2000 के जो एक्ट हैं उसको रिपील करके बनाया गया है। इसका chapter 8 जो है वो बात करता है adoption के बारे में और इसमें जो है सेक्शन 56 से लेकर 76 जो है वो पूरा प्रोसीजर बताता है कि कैसे जो है कमेटी बनेगी, वो चेक करेगी, वो सारी चीज़ें काम करेंगी। फादर और जो मदर जो अडॉप्ट करेंगे बच्चे को उनकी कैपेसिटी देखेगी, उनकी एलिजिबिलिटी देखेगी कि वो है लायक कि नहीं है, वो सारी चीज़ें हैं। तो इसमें 5 तरह के जो बच्चे हैं उनके adoption की बात की गई है, orphan, abandoned, surrendered, child of relative and child of other spouse. इस 5 तरह के बच्चों को कोई भी Muslim, हिंदू, सिख, जैन, किसी भी धर्म का लोग हो वो इसको अडॉप्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। मतलब इसमें हमने जो डिस्कस किया कि Muslim law में अगर किसी को अडॉप्ट करना है चाइल्ड तो वो इस लॉ के अंदर जो है डील करेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, कीप रीडिंग।